हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Preplearn पर। आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक करते हैं। आपने कई बार सोचा होगा कि आखिर समर और विंटर का सीजन कैसे आता है और कैसे दिन और रात होते हैं। आज हम इसी बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि कैसे पृथ्वी पर मौसम बदलता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और साउदर्न हेमिस्फीयर में किस तरीके से मौसमों में बदलाव होता है और किस तरीके से दिन और रात होता है। क्यों जब अमेरिका में ठंड पड़ रही होती है तब भारत में गर्मी होती है और जब भारत में दिन होता है तो अमेरिका में रात होती है। ऐसा क्यों है, इसको आइए हम आज जानने की कोशिश करते हैं। तो चलिए समझते हैं। और बेसिक अगर आप जानना चाहें तो इसका बेसिक रीज़न जो है अगर आपसे पूछा जाए तो वो है अर्थ का रिवॉल्यूशन और रोटेशन। अर्थ का रिवॉल्यूशन और रोटेशन, जिसके कारण ये घटनाएँ होती हैं दिन और रात की और मौसमों में बदलाव की, सीजन चेंजेस की। कुछ बेसिक सी बातों को आइए हम जानते हैं। जैसे कि आप ये अर्थ देख रहे हैं, हमारा ग्लोब है, कई लोगों के पास घर में आप लोगों के पास होगा भी, तो इसमें ये सेंटर वाली लाइन को थोड़ा सा आप ध्यान दीजिए। क्या है ये सेंटर वाली लाइन? इसे हम कहते हैं इक्वेटर। क्या बोलते हैं? इक्वेटर, जिसे हिंदी में भूमध्य रेखा भी कहा जाता है। ये इक्वेटर क्या करती है? ये इक्वेटर क्या करती है? ये इक्वेटर पूरे अर्थ को दो हेमिस्फीयर्स में डिवाइड कर देती है, दो हेमिस्फीयर्स में डिवाइड कर देती है। ओके, और ऊपर में आप देख रहे हैं ये हमारा नॉर्थ पोल है और ये है हमारा साउथ पोल। क्या है? नॉर्थ पोल और साउथ पोल। तो इस इक्वेटर के ऊपर का ये जो पोर्शन है इसको हम बोलते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। क्या बोलते हैं? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, हेमिस्फीयर। और इसको हम बोलते हैं साउदर्न हेमिस्फीयर, साउदर्न हेमिस्फीयर। देखिए इसके अलावा कुछ और भी चीजें होती हैं, जैसे आप इन लाइंस को देखिए, ये वाली जो लाइंस हैं, ये वाली और ये वाली, ये वाली, इन लाइंस को क्या कहती हैं? एक होती है हमारी लॉन्गिट्यूड जिसे हिंदी में देशांतर कहते हैं, और एक होती है हमारी लैटिट्यूड, जिसे हिंदी में अक्षांश कहते हैं। जब भी अर्थ का किसी लोकेशन का आपको आइडेंटिफाई करना हो, किसी कंट्री के बारे में, किसी कंट्री के ज्योग्राफिकल लोकेशन के बारे में, तो हम उसके लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड के बारे में ही बताते हैं। इसके बारे में हमने सेपरेट में एक बार बात की थी, तो आप उसको देख लीजिएगा। लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड क्या होते हैं, इसको बहुत ही डिटेल में हमने देखा था। अगर इसको अभी डिटेल में करेंगे तो हमारी बाकी की जो हम बातें करने वाले हैं वो छूट जाएँगी। तो देखिए, इक्वेटर पे हमारा जो होता है लैटिट्यूड, वो होता है ज़ीरो डिग्री नॉर्थ या ज़ीरो डिग्री साउथ, क्योंकि यहाँ से नॉर्थ और साउथ में बराबर का डिवीजन है। ऊपर में नॉर्थ है और नीचे में क्या है, सन है, साउदर्न हेमिस्फीयर है, सॉरी साउदर्न हेमिस्फीयर है। दो और चीजें देखिए, 23.5 नॉर्थ और 23.5 डिग्री साउथ। ये 23.5 डिग्री नॉर्थ जो है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। कहाँ है? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। और यहाँ पर जो आपकी लेटीट्यूड की लाइन होती है, लेटीट्यूड सर्कल होता है, उसको हम बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंकर। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, ट्रॉपिक ऑफ कैंकर। इसी तरीके से साउदर्न हेमिस्फीयर में आपकी ये जो साउदर्न हेमिस्फीयर में जो आपका 23.5 डिग्री साउथ है, वहाँ पर होता है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन और ट्रॉपिक ऑफ कैंकर, इनका बहुत मेजर रोल होता है अर्थ के सीजन चेंजेस में और दिन और रात में। कैसे होता है हम अभी थोड़ी देर में देखेंगे और जानेंगे। बेसिक आपको ट्रॉपिक ऑफ कैंकर कहाँ पे होता है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन कहाँ पे होता है, ये आपको जानना जरूरी था, इसलिए ये चर्चा करना भी जरूरी था। अब देखिए, कुछ डेट्स बड़ी इंपॉर्टेंट हैं सीजन्स को अगर आपको समझना है। Twenty first June, twenty third September, twenty second July December and twenty first March. ये चार दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, ये चार दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। देखिए, अभी जैसे हमने बात की कि किसकी किसकी ट्रॉपिक ऑफ कैंकर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन की, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तो आपको अर्थ बिल्कुल, अगर आप ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल की बात करें तो यहाँ पर बिल्कुल सीधा दिख रहा है, लेकिन एक्चुअल में हमारा अर्थ ऐसा नहीं है। हमारा अर्थ यहाँ से इस तरीके से झुका हुआ है। अगर हम वर्टिकली यहाँ पर देखें तो ये हमारा 23.5 डिग्री का एंगल बनाते हुए है, 23.5 डिग्री का एंगल बनाते हुए। और यहाँ पे ये हमारा है क्या, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, और नॉर्थ पोल साउथ पोल को मिलाती हुई हमारी अर्थ axis है, यानी कि हमारी अर्थ जो है अपने यहाँ पर टिल्टेड है। और आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि सन जो है हमारा, मान लीजिए ये सन है, तो हमारा अर्थ जो है सर के, सन के अराउंड में क्या करता है, सन के अराउंड रिवॉल्व करता रहता है, उसके चक्कर काटता रहता है। तो जब ये सन के अराउंड चक्कर काटता रहता है तो चूंकि ये टिल्टेड है तो सन की पोजीशन कभी ऐसे यहाँ पहुंच जाती है और कभी यहाँ पे पहुंच जाती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंकर पर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पर। लेकिन सन कभी भी, सन कभी भी ट्रॉपिक ऑफ कैंकर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बाहर नहीं जाता, ये इसके बीच में ही ट्रेवल करता रहता है, ये इसके बीच में ही ट्रेवल करता रहता है। ठीक है, सन हमेशा किसके किसके बीच में रहता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंकर और कैप्रिकॉर्न के बीच में। अर्थ का हमारा जब रोटेशन होता है तो इन्हीं दोनों के बीच में हमारा सन रहता है। तो अब अगर सन इन दोनों के बीच में ही होता है तो इसीलिए आपका ये आर्कटिक सर्कल जो 66.5 पे होता है, ये जो आपका 66.5 डिग्री नॉर्थ और 66.5 डिग्री साउथ है, इसके यहाँ पर हमारा अंटार्कटिक सर्कल होता है और ऊपर में हमारा आर्कटिक सर्कल होता है। इसके ऊपर में क्या होता है, सन की किरणें नहीं पहुंच पाती हैं और यहाँ पर भी सन की किरणें नहीं पहुंच पाती, सनरेज नहीं पहुंच पाती हैं। इस कारण यहाँ पर हमेशा ठंडी बहुत रहती है, कोल्डनेस बहुत अधिक रहती है। जबकि यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक हमारा ये वाला जो रीजन है वहाँ पर हमारा सन ट्रेवल करता रहता है। और इसी ट्रेवल के कारण में ही हमारे एक तरीके से सन ट्रेवल किस तरीके से कर रहा है, हमारा अर्थ जो रोटेशन कर रहा है उसके अराउंड में सन की पोजीशन, सन की जो रेज हैं वो अलग-अलग पोजीशंस पर पड़ रही हैं, तो इसीलिए को हम उसको ट्रेवल बोल रहे हैं। एक्चुअल में सन नहीं ट्रेवल कर रहा है बल्कि अर्थ रोटेट कर रहा है। तो देखिए, जब हमारा जून ट्वेंटी फर्स्ट होता है, जून ट्वेंटी फर्स्ट होता है, तो सन की जो रेज होती हैं वो कहां पर होती हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंकर पर। ये हमारा इक्वेटर अगर है तो ये हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंकर है, ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंकर है। इस पे हमारी जो सन रेज पड़ रही होती हैं, सन अगर है तो इसकी सन रेज यहाँ पर एकदम परपेंडिकुलर 90 डिग्री पर रहती है, तो इस कारण यहाँ पर गर्मी इस समय बहुत होती है। और सिमिलरली अगर आप सोचिए तो यहाँ पर साउदर्न हेमिस्फीयर में सन कहाँ पर है, एक तरीके से नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, तो साउदर्न हेमिस्फीयर में क्या रहेगा, इस समय ठंड का माहौल रहेगा, ठीक है। तो ट्वेंटी फर्स्ट जून की डेट को क्या होता है, सन हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंकर पे रहता है।
उसके पश्चात, उसके बाद में क्या होता है, आफ्टर ट्वेंटी फर्स्ट जून, ट्वेंटी फर्स्ट जून से लेकर ट्वेंटी थर्ड सितंबर तक ये हमारा सन जो होता है, अगर आप ये ट्रॉपिक ऑफ कैंकर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंकर है, ठीक है, और ये हमारा, ये हमारा इक्वेटर है, ये हमारा इक्वेटर है। तो ट्वेंटी फर्स्ट जून से लेकर ट्वेंटी थर्ड सितंबर तक हमारा ये सन जो होता है ये ट्रेवल करता है कहाँ, नॉर्थ से साउथ की ओर और पहुँच जाता है इक्वेटर पर। ट्वेंटी थर्ड सितंबर को हमारा ये सन जो होता है इक्वेटर पर पहुँच जाता है। उसके बाद फिर से यहाँ पर ये साउथ की तरफ चलता ही रहता है और जब यहाँ पर क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है और ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को ये सन की रेस परपेंडिकुलर हो जाती है कहाँ, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पर। यानी कि ट्वेंटी फर्स्ट जून से चलना शुरू किया, ट्वेंटी थर्ड मार्च पर कहाँ पहुँच गया, इक्वेटर पर, और उसके बाद ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को पहुँच गया फिर से कहाँ, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पर, ठीक है। On December twenty two sun is vertical on the tropic of Capricorn, यानी कि जिसको हिंदी में हम क्या बोलते हैं, मकर रेखा भी बोलते हैं, हिंदी में हम इसको मकर रेखा भी कहते हैं, ठीक है। Sun is vertical on tropic of Capricorn, इसे मकर रेखा भी कहा जाता है। ट्रॉपिक ऑफ कैंकर, यहाँ पे ये देखिए इमेज जो है ये उल्टी बनी हुई है, ये यहाँ पे ये गलत बना हुआ है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंकर होगा, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंकर होगा और ये होगा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। गूगल पे भी गलत इमेज मिल जाती है, ठीक है, तो बहुत ही ध्यान से। तो यहाँ पर अगर आप देखिए ये ट्वेंटी फर्स्ट जून को था, यहाँ पर सनरेज परपेंडिकुलर पड़ रही थी इक्वेटर पर, कहाँ पर ट्वेंटी थ्री सितंबर को सनरेज इक्वेट परपेंडिकुलर पड़ी और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पर ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को पड़ी, ठीक है। फर्दर उसके बाद क्या होता है, इसके बाद में ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर के बाद में ये सन की रेस जो होती है फिर से नॉर्थ की तरफ मूव करना शुरू कर देती हैं। अभी तक कहाँ पे आ रही थी ये, साउथ में की तरफ आ रही थी, और ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर से क्या करती है, नॉर्थ की तरफ जाना शुरू कर देती है। तो जब ये sun starts moving टुवर्ड्स नॉर्थ, तो उसको उत्तरायण कहा जाता है, उत्तरायण कहा जाता है। उत्तरायण क्या होता है? जब सन नॉर्थ की ओर ट्रेवल करना शुरू कर देता है, और जब सन साउथ की ओर ट्रेवल करता है तो उसको क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं दक्षिणायन। ये दक्षिणायन पहुंच गया, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमारा एक उत्तरायण और दक्षिणायन कई बार पूछा जाता है, जाना जाता है, तो उसके बारे में आप बता सकते हैं, ठीक है। अब एक और चीज है, जैसे हमने बात की कि नॉर्थ पोल और साउथ पोल हमारा टिल्टेड है, उसको इक्वेटर डिवाइड करता है, वैसे ही मान लीजिए अगर एकदम ये अर्थ जो हमारा एकदम खड़ा हुआ है और हम केवल नॉर्थ पोल और साउथ पोल को मिलाते हुए एक सर्कल बना दें, एक सर्कल बना दें, तो इस सर्कल को हम कहते हैं लाइट सर्कल, लाइट सर्कल। और देखिए यहां से सन रेस आ रही है ना, ये सन रेस आ रही हैं, तो लाइट सर्कल के इस तरफ में क्या हो रहा है, सन रेस पड़ रही हैं, और इधर में क्या है, सन रेस नहीं पड़ रही हैं। तो लाइट सर्कल एक तो क्या करता है, वो डिवाइड कर देता है अर्थ को दो पार्ट में, अर्थ को टू पार्ट्स में डिवाइड कर देता है। और उसके बाद में क्या होता है, इसके हाफ पोर्शन पर, हाफ पोर्शन पर सनरेज आती हैं और लाइट पड़ती है, हाफ पर नहीं पड़ती है, ठीक है। तो लाइट सर्कल में यही रहता है। लेकिन अर्थ क्या है हमारा, अपने axis पर टिल्टेड है, तो क्या एक्चुअल में ऐसा होगा? एक्चुअल में ऐसा नहीं होता है। अब चूंकि अर्थ मान लीजिए, ये हमारा मान लीजिए सन है और अर्थ हमारा है, अर्थ हमारा है टिल्टेड, तो अर्थ जब ये रोटेशन कर रहा होगा तो मान लीजिए जब सन के यहाँ पे है तो इधर में कुछ रोशनी पड़ रही होगी, कुछ रोशनी इधर पड़ रही होगी, ऐसे ऐसे। तो जैसे जैसे ये आगे बढ़ता जाएगा सन रेस की पोजीशन भी क्या होंगी, बदलती। जब यहाँ पर सन रहेगा तो नॉर्थ पोल और साउथ पोल की पोजीशन बदल जाएंगी, जब यहाँ पहुंचेगा तो नॉर्थ पोल साउथ पोल की पोजीशन चेंज हो चुकी रहेंगी, क्योंकि अर्थ अपने आप में भी तो रोटेट कर रहा होता है, अर्थ अपने आप में भी रोटेट कर रहा होता है, इसी से दिन और रात होते हैं। क्योंकि जब ऐसे देखिए, ऐसे तो यहाँ पर अगर सनरेज आ रही है तो यहाँ पर केवल दिन होता रहेगा, यहाँ पर केवल रात होती रहेगी, लेकिन क्या होता है हर 24 आवर में अर्थ जो है अपना एक Revolution पूरा करता है। तो जब 24 आवर्स के बाद में अर्थ का ये, ये वाला हिस्सा इधर पहुंच जाएगा तो यहाँ पर दिन हो जाएगी, यहाँ पर रात हो जाएगी। जब तक ये वाला हिस्सा इधर है वहां पर, तो अर्थ के अपने मूवमेंट के कारण क्या हो रहा है, दिन और रात हो रही है, और सन के अराउंड इसका जो Revolution हो रहा है उसके कारण में सीजन चेंज हो रहा है। सन के अराउंड में जो चल रहा है वहां पर सीजन चेंज हो रहा है। तो जैसे अभी यहाँ पर क्या है, यहाँ से यहाँ तक जहां तक सनरेज पड़ रही है यहाँ पर तो क्या होगा, यहाँ पर सनरेज जहाँ पर पड़ रही हैं वहाँ पर दिन होगा, अपोजिट डायरेक्शन में रात होगी। और जब ये रोटेट कर जाएगा तो इधर वाला हिस्सा जैसे ही यहाँ पहुंचेगा तो वहाँ पे दिन होने लगेगा और ये वाला हिस्सा इधर आ जाएगा तो यहाँ पर रात होने लगेगा और ये इस तरीके से रोटेट करता रहता है। ठीक है, तो अभी हमने थोड़ी देर पहले कहा क्या, जब नॉर्थ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ट्वेंटी फर्स्ट जून को क्या है, सन कहाँ पर है, ट्रॉपिक ऑफ ट्रॉपिक ऑफ कैंकर पे है। ठीक है, सन कहाँ है, ट्रॉपिक ऑफ कैंकर पे है, मतलब यहाँ पर है, ये यहाँ पर है ट्रॉपिक ऑफ कैंकर पर। तो इस समय क्या होगा, यहाँ पर सूर्य की किरणें सनरेज जो हैं वो ज्यादा आएँगी, सनरेज ज्यादा आएँगी, ज्यादा टाइम तक रहेंगी, जिस कारण यहाँ पर क्या होगा, डे क्या होंगे, लॉन्गर हो जाएँगे, डे लॉन्गर ड्यूरेशन के हो जाएँगे। और साथ में इस नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या हो जाएगा, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में समर का टाइम हो जाएगा। सिमिलरली क्या रहेगा, इसकी बात करते हैं, इसकी जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर सनरेज टिल्टेड वे में पहुँच रही हैं और यहाँ पर सनरेज कम समय पे की रहेंगी, तो यहाँ पर जो नाइट होगी वो क्या होगी, लॉन्गर होगी, लॉन्गर होगी। ठीक है, और इस समय दिन क्या होंगे, यहाँ पर डेज क्या होंगे, शॉर्टर ड्यूरेशन के होंगे। और चूँकि इस समय सनरेज यहाँ पर तिरछी पड़ रही है तो यहाँ पर टेम्परेचर क्या होगा, कम होगा और यहाँ पर winter होगा। तो ट्वेंटी फर्स्ट जून से अगर हम बात करें तो हमारा क्या हो रहा है, यहाँ पर गर्मी का मौसम हो रहा है। कहाँ, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। सिमिलरली जब हम अपोजिट में जाते हैं, जब हम अपोजिट में जाते हैं ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को जब ये पहुँच जाता है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पर, तो ये क्या करेगा, ये ऊपर चलना शुरू कर देगा। और उस समय क्या होंगी, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पर सन रहेगा, सन की रेस यहाँ पर रहेंगी, यानी कि साउदर्न हेमिस्फीयर जो हमारा होता है, जो हमारा साउदर्न हेमिस्फीयर है, इस तरीके से अर्थ हमारा रोटेट कर रहा है सन के अराउंड में। तो जैसे जब ये मान लीजिए इधर पहुँच गया, ये इधर पहुँच गया, इस तरीके से यहाँ पहले ये मार्च में रहा, फिर इधर दिसंबर के महीने में, सितंबर के महीने में, अलग-अलग महीनों में अलग-अलग इसकी पोजीशन है। तो जब ये पहुँच जाता है यहाँ पर, सनरेज जब इस पोजीशन में आ जाए, सन रेज जब इधर में वर्टिकल पड़ रही हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न में, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर डेज जो होंगे वो लॉन्गर हो जाएंगे, डेज क्या होंगे, लॉन्गर हो जाएंगे। और इस समय यहाँ पर क्या होगा, समर सीजन होगा, यहाँ पर समर सीजन होगा। जबकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सनरेज तिरछी पड़ रही हैं, इसलिए यहाँ पर इस समय डे जो टाइम जो होगा वो शॉर्टर होगा, डे टाइम क्या होगा वो शॉर्टर होगा। और उसके अलावा क्या होगा इसमें, जैसे ही हमारा आगे बढ़ते हैं इस समय यहाँ पर winter की बजाय यहाँ पर winter सीजन चालू हो जाएगा, इस समय यहाँ पर winter सीजन चालू हो जाएगा। और इसीलिए हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में दिसंबर नवंबर जनवरी के महीने में क्या होता है, ठंड बहुत अधिक पड़ती है, क्योंकि उस समय सन कहाँ होता है, साउदर्न हेमिस्फीयर में पड़ रहा होता है, ठीक है। और सन हमारा कहाँ होता है उस समय, साउदर्न हेमिस्फीयर में होता है। तो अर्थ के रिवोल्यूशन के कारण में, रोटेशन के कारण में ही दिन और रात और सीजन चेंजेस होते हैं। अगर ऐसा होता कि अर्थ टिल्टेड नहीं होता, अर्थ अपने आप में टिल्टेड नहीं होता, तो उससे क्या होता कि ये जो हमारा दिन और रात हो रहा है वो डे एंड नाइट हो रहा है वो नहीं होता, और ना ही हमारे सीजन चेंजेस होते, ना ही हमारे सीजन चेंजेस होते। और जब ये सन जो है इक्वेटर पर रहता है तो दोनों हेमिस्फीयर्स में, चाहे नॉर्दर्न हो चाहे साउदर्न हो, वहां पर क्या होता है, वहां पर बारह-बारह घंटे के दिन और रात होते हैं, ट्वेल्व ट्वेल्व आवर्स के दिन और रात होते हैं। तो इस तरीके से हम जानते हैं कि किस तरीके से हमारा दिन और रात होते हैं और कब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ठंडी पड़ती है, कब साउदर्न हेमिस्फीयर में ठंडी पड़ती है, कब नॉर्दर्न में गर्मी होगी और साउदर्न में गर्मी होगी। तो ठीक है, चलिए आगे हम लोग फिर कुछ और बातें करेंगे। आज के लिए इतना ही।